हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ विंटर स्पेशल पत्ता गोभी और गाजर का सलाद। अगर आपके बच्चे सलाद नहीं खाते हैं तो आप इन्हें ये सलाद बना के दीजिए, बच्चे मांग मांग कर खाएँगे। इस सलाद को आप चाट की तरह खा सकते हैं। अगर आपको सब्ज़ी बनाने का मन नहीं है तो इस सलाद से रोटी या पराठा भी खा सकते हैं। सलाद को बनाने के लिए एक स्मॉल साइज़ का पत्ता गोभी ले ले, एक प्याज ले ले, एक गाजर ले ले। प्याज को अच्छी तरह से छील ले और धुल ले। गाजर को छील ले और उसे भी अच्छी तरह से धुल ले। पत्ता गोभी अगर बड़े साइज़ की है तो उसे छोटा पीस में कर लें और उसका मोटा वाला पत्ता जो ऊपर का भाग रहता है उसे निकाल दें। जितना मुलायम पत्ता होगा उतना ही स्वादिष्ट सलाद बनेगा। पत्ता गोभी को इस तरह से बारीक बारीक काट लें। प्याज को भी पतला पतला इस तरह से काट लें। गाजर को कद्दूकस कर लें। पत्ता गोभी, गाजर, प्याज तीनों को एक बॉल में इकट्ठा कर ले। भुनी हुई मूंगफली का छिलका उतार ले और उसे मिक्सी में दरदरा पीस ले। मूंगफली को दरदरा ही पीसिए। अगर एक आध खड़े पीस भी रह जाएँगे तो कोई बात नहीं, उससे स्वाद अच्छा ही आएगा। ये सलाद लगभग चार लोगों के लिए है। इसमें दो चम्मच दरदरा पिसा हुआ मूंगफली डाल दीजिए। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए। अगर आपको हरी मिर्च पसंद है तो आप हरी मिर्च भी बारीक बारीक काट के डाल सकते हैं। आधा चम्मच काला नमक डाल दीजिए। अगर आपको सादा नमक पसंद है तो सादा नमक डाल दीजिए। एक चम्मच नींबू का रस डाल दीजिए। सभी सामग्रियों को अच्छी तरह से मिला लीजिए। तरह के सलाद को हाथ से मिलाइए, अच्छी तरह से मिल जाएगा और स्वाद भी बढ़िया आएगा। पत्ता गोभी और गाजर के सलाद को आप ज़रूर बनाइए। मेरे परिवार की तरह आपके परिवार की भी ये फेवरेट सलाद हो जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और रेसिपी को पसंद कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।